जब भी प्रेम की बात होती है, भगवान श्रीकृष्ण का नाम सबसे पहले आता है। स्नेह का पाठ पढ़ाने वाले श्रीकृष्ण का नाम सिर्फ राधा के साथ ही लिया जाता है। कि जब दोनों के बीच इतना प्रेम था, तो कृष्ण ने राधा से विवाह क्यों नहीं किया। कौन थी राधा? पद्म पुरान के मुताबिक राधा वरिश्भानु नाम के एक घोप की पुत्री थी। कुछ विद्वान मानते हैं कि राधा का जन्म यमुना नदी के पास स्थित रावल गाव में हुआ था। बाद में उनके पिता बर्साना में आकर बस गए थे। हालांकि कुछ लोगों का यह मानना है कि राधा का जन्म बर्साना में ही हुआ था। बर्साना में राधा जी को लाडली कहा जाता है। ब्रह्म वैवर्थ पुरान के अनुसार राधा जी कृष्ण से चार साल बड़ी थी और उनकी मित्र थी। श्री कृष्ण राधा से प्रेम करने लगे। दोनों एक दूसरे से विवाह भी करना चाहते थे। वह हमेशा के लिए व्रिंदावन छोड़ कर मतुरा चले गए। उन्होंने राधा से वादा किया था कि वह वापस लोटेंगे। लेकिन वह कभी वापस नहीं आए। नहीं राधा जी के मतुरा या द्वार का जाने का जिक्र मिलता है। राधा जाधागा से वादे है। राधा जाधा से बाधा जी कर देकित का जाने के लिए प्रिंदावर अच्टतों